बैलेट से ज्यादा बम की घटनाएँ सुनने को मिली। हत्या के मामले, हत्या और हिंसा के मामले, रास्ते, सत्ता हथियाने का काम किया गया। लेकिन पश्चिम बंगाल में मैं आप सबके सामने कहना चाहता हूँ, ममता बनर्जी जी, न जाने आपके दिल में ममता बची है कि नहीं बची है, यह सवाल खड़ा होता है। बंगाल के हावड़ा में इंसानियत शर्मसार हुई है, लेकिन सबके होंठ सिले हुए हैं जी। हावड़ा के पांचला इलाके में पंचायत चुनाव के मतदान से, पंचायत चुनाव के मतदान के दिन 40 से ज्यादा टीएमसी के गुंडों ने महिला को निर्वस्त्र करके घुमाया, प्रत्याशी को पीटा गया, बेइज्जती की गई। और यही नहीं, बंगाल के ही मालदा में एक जो वीडियो वायरल हो रहा है, मैं तो ऐसे वीडियो दिखाऊँगा भी नहीं, शेयर भी नहीं कर सकता, लेकिन जहाँ पर दो महिलाओं को पीट पीट कर अर्धनंग किया जा रहा है और नंगा करके उनको जैसे घुमाया जा रहा है जी, वीडियो बनाए जा रहे हैं। कहाँ है ममता जी की ममता? कहाँ है सरकार? कहाँ कार्रवाई हो पा रही है? ये बंगाल से लेके बिहार से लेके राजस्थान तक, तृणमूल हो, जेडीयू हो, आरजेडी हो, कांग्रेस हो, इनके शासित राज्यों में महिलाओं के खिलाफ अपराध की घटनाएँ बढ़ रही है और सरकारें मूक दर्शक बन के बैठी हैं। ये गठबंधन की बात करते हैं, उस गठबंधन के नेताओं के ऊपर देखिए, एक भी इस बात को लेकर अपनी बात नहीं कहता है। और कहाँ गए वो अवार्ड वापसी वाले लोग, कहाँ गए कैंडल मार्च वाले लोग, कहाँ गए फ्रीडम ऑफ स्पीच वाले लोग? क्या बंगाल, बिहार, राजस्थान में महिलाओं के साथ होती घटनाओं पर वो मूक दर्शक बन के बैठे रहेंगे? और जो मर्दों वाला प्रदेश कहकर ठहाके मारते हैं, उस पे खड़गे जी आप क्या पूरा गांधी परिवार भी मूक दर्शक बन के बैठा रहता है। सवाल खड़े होते हैं आपके सामने। और बिहार, बंगाल की यही नहीं, बहुत सारी घटनाएँ थी। फरवरी 2020 में हल्दिया में मां बेटी के साथ सद्दाम हुसैन और मंजूर मलिक के नाम दरिंदों ने रेप करके उनको जलाकर मार दिया। पश्चिम मेदिनीपुरा में, डेबरा में टीएमसी के गुंडों ने आदिवासी महिला के साथ दुष्कर्म के बाद हत्या की। 15 जुलाई को 2020 में नदिया जिला के कृष्णानगर में युवा कार्यकर्ता की हत्या कर दी गई। और अप्रैल 2018 में 24 दक्षिण 24 परगना में बीजेपी की महिला कार्यकर्ता की पिटाई करके उनको भी निर्वस्त्र करके घुमाया गया। 3 फरवरी 2020 को पश्चिम बंगाल के दक्षिण दिनाजपुर जिले में कांग्रेस तृणमूल के ही एक नेता ने कथित गुंडों के साथ दो महिलाओं के पांव पैर पांव बांध के, हाथ पैर बांधकर जमीन पर घसीटा भी, अभद्र व्यवहार भी किया, हरकतें की। ये सब जनता के सामने है, लेकिन शायद नेशनल मीडिया के परे है। उन लोगों की आवाज जो कभी बाकी मुद्दों को लेकर आते हैं, इन घटनाओं पर चुप रहते हैं। कितनी गिनाऊं, कितनी ऐसी महिलाओं के साथ दुष्कर्म की घटनाएं जिनकी आप बीती आपको सुनाऊं। मुझे तो कहते हुए भी कई बार शर्म आती है जिस तरह की घटनाएं इन राज्यों में घट रही है। लेकिन जो राज्य बंगाल कभी भारत के लिए ऐसे नेताओं के योगदान के लिए जाना जाता था, जिनका बहुत बड़ा योगदान आजादी से पहले, आजादी के बाद भी रहा, आज वो बंगाल शर्मसार हो रहा है ममता जी के राज में।